दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर में लोग बात करने वाले हैं कुछ ऐसी आमेजिंग कार गैजट्स इन्वेंशन्स की जो की खास तोर पर आपकी कार्स के साथ इस्तिमाल होने के लिए बनाई गए हैं तो शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की अपनी इस पर मार देते हैं जिससे की कार के ग्लास टूटने का खत्रा बना रहता है और दोस्तों अगर आप ये कार में संद्रूफ है तो आपको और भी ज़दा दिक्कत रहती होगी क्योंकि अगर उचाई से कोई चीज गिरेगी तो वो आप ये कार के ग्लास को एफेक्ट कर सकती है जिससे बचने के लिए ये चीज काफी कमाल की रहेगी ये दोस्तों एक तरीके का ऐसा कवर होता है जिसे कि आपको अपनी कार के उपर डालना होगा और जैसे ही आप इसके इन्फिलेटर को आउन करते हैं तो ये पूरा कवर एक दम फूल जाता है जिससे कि अगर कोई भी उचाई से गिरती है या फिर ग्लास पर कुछ चीज लगती है तो इस पर कोई भी असर नहीं होने वाला इसका तो दोस्तों कार को जो लोग ओपन एरियाज में पार करते हैं तो उनके लिए चीज बहुत कमाल की रहेगी जिससे कि उनकी कार काफी हद तक सेफ एन सेक्योर र आती है या फिर अगर आप हाईवे पर लंबी लंबे रूट्स पर निकल रहे हो वहाँ पर आपका टायर पंचर हो जाता है और काफी दूर तक अगर कोई शॉप वगएरा भी ना हो तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है तो इससे बचने के लिए आप इस तरीके की पंचर होने की कंडिशन में आप उसे इसली रिपेरिंग शॉप पर ले जा सकते हैं तो दोस्तो इस तरीके का सेटाप अगर आप कहीं एमर्जनसी में जा रहे हो तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा काम आएगा जिसे की टायर पंचर होने की बाबजूद भी आप अपनी कार को लगातार इस्तेमाल कर सकेंगे नंबर 9 साइबर क्लीन कार दोस्तो कार के अंदर बहुत सारी एसी छोटी छोटी जगे होती है इसी डक्स वगएरा होती है जहां से धूल मिटी को साफ करना बहुत मुश्किल हो जाता है और ये प्रॉब्लम अकसर देखी जाती है आप कित जैली टाइप की होती है जिसे कि आप कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं धूल मिटी को साफ करने के लिए जैसे कि आगर आप अपने कार का इसी डक्ट साफ करना चाहते हैं तो जैसे ही आप उसे उस पर लगाएंगे तो इसकी जैली इसी डक्ट के अंदर जाकर भी उससे धूल मिट्टी को बाहर निकाल कर लाएगी जो कि साफ सफाई में एक अच्छा रोल प्ले करेगा वहीं दोस्तो इस तरीके की चीज का इस्तमाल ना सिर्फ आप अपनी कार को साफ करने के लिए कर सकते हैं बलकि आपने अगर अपने कंप्यूटर कीबोर्ड पर नजर डाली हो तो वहाँ पर भी कीस के बीच में अकसर धूल जमा हो जाती है जिसे की कपड़े से साफ करना बहुत मुश्किल होता है तो वहाँ पर भी इस तरीके का क्लीनर आप भी काफी मदद करेगा वहीं दोस्तो इसका प्राइज भी बेहत कम होता है तो अगर आप इसकी प्राइजिंग जानना चाहते हैं तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे दोस्तो जो लोग अपनी कार को आउट्डोर में पार्क करते हैं उनकी लिए ये चीज़ काफी कमाल की होने वाली है दोस्तो अकसर ऐसा देखा होगा कि आप अपनी कार को रोट साइड में या फिर घर के बाहर पार्क करते हैं और कोई बगल से निकलने वाला आपकी कार में scratch marker चला जाता है ये problem बहुत ज़्यादा देखी जाती है जिसके लिए खास तोर पर इस तरीके के cover को बनायागी है दोस्तों ये एक ऐसा cover होता है जहाँ पर आपको एक अच्छा खासा space मिल जाता है गाड़ी को पार्क करने के लिए इसमें आपको एक छोटा सा डोर भी देखने को मिल जाएगा जिससे अंदर से जाकर आप इसे open कर सकते हैं और जिसके अंदर गाड़ी पार्क करना बेहत आसान रहेगा आपके लिए और गाड़ी पार्क करने के बाद आप इसे total pack कर देते हैं जिससे कि ये आपकी कार को धूल मिट्टी बरसाट इन सभी से बचाता है तो इस तरीके का कवर काफी ज़दा अराम दैक इसलिए रहेगा क्योंकि इसे बार-बार सेट अप करने की जरुद नहीं पड़ती तो इसी प्रोब्लम को धेखते हुए खास तो पर इस तरीके के कार्गो बॉक्स को बनाया गया है जहां पर आप अपना जरूरी समान इसमें रकर कैरी कर सकते हैं इस बॉक्स को आपकी कार के पीछे की तरफ सेट अप कर दिया जाता है जिसे की बूट स्पेस इजली ओपन हो जाएगा तो इस तरीके से आप एक छोटा सा सेट अप लगा सकते हैं अपनी कार के बैक साइट पर जिसे की समान रखने में आपको काफी ज़दा आसानी रहेगी इस तरीके के कारगो बॉक्स का इस्तमाल वो लोग भी कर सकते हैं जो कि अपने कार से लंबी-लंबी ट्रिस्प पर जाती हैं और उन्हें काफी सारा सामान लेकर कैरी करना पड़ता है तो इस कारगो बॉक्स में सामान रखिए और अपने सेर पर निकल पड़िए दोस्तो बहुत सारी लोग अपना लगेज कार के उपर की तरफ रख देते हैं लेकिन दोस्तो ज़्यादा तर जो भी लगेज ऐसे उपर की तरफ रखा जाता है वो एकदम open space में रहता है जहां पर आप बहुत सारा समान एक साथ लेकर केरी कर सकते हैं वहीं दोस्तो ये बरसात से तो आपके समान को सुरक्षित रखे गई और कहीं ने कहीं आप भी इंशूर हो सकते हैं कि अगर आप बहुत तेज ड्राइव कर रहे हैं तो आपका समान घिरने वाला नहीं है तो अगर आप कार से कहीं लंबी ट्रिप पर ट्रावल कर रहे हो तो अक्सर हमारे पास ऐसा लगेज होता है जिसे कि हम कार के अंदर लेकर कैरी नहीं कर सकते हैं। कहीं भी ले जा सकते हैं जो कि काफी जदा बहतर रहेगा। अगर आपके पास एक छोटा सा SUV ट्रक है तो आप इस तरीकी की सिस्टम को इस्तेमाल करके देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको ड्रॉर्स दिखने को मिल जाती हैं जिसमें कि आप अपने स्वमान को एकदम और्गनाईज वे में रख पाएंगे जो कि एक अच्छी बात होती है। तो इस तरीकी के सिस्टम को इंस्टॉल कराया जा सकता है SUV ट्रक में जो की खास तोर पर इन ही के लिए बनाया गया है। दोस्तो आजकल समान पहुचाने के लिए SUV ट्रक का इस्तेमाल काफी ज़्यादा किया जा रहा है क्योंकि यह low maintenance cost करते हैं। लेकिन दोस्तों SUV ट्रक में समान चढ़ाना उताना बहुत ज़्यादा मुश्किल इसलिए हो जाता है क्योंकि इनकी height काफी ज़्यादा होती है जहाँ पर अगर आपको किसी off-road vehicle या फिर इसी तरीके की किसी motor वगयरा को चढ़ाना है तो बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जात लेकिन जब भी आप इने इस्तिमाल करना चाहें तो इन राम्स को open कर सकते हैं जिससे कि किसी भी तरीकी के मशीनी जैसी चीज़ को ऊपर चढ़ाया जा सकता है इसके सारे पर तो दोस्तों काफी useful लेता है ये system जो की समान चढ़ाने उतारने का काम बढ़ी आसानी से करवा स दोस्तों अगर आपका काम कुछ ऐसा है जहांपर आपको बहुत सारी चीज और समान को एक साथ लेकर करना पड़ता है अपने स्योवी ट्रक में तो इस तरीके के ड्रायर सिस्टम को इसकी खास बात ये होती है कि ये आपके स्योवी ट्रक में इंस्टॉल कर दिया जाता है जिसके बाद आपको लंबे लंबे दो बड़े बड़े डॉर्स देखने को मिल जाएंगे, जिसमें कि आप ज़रूरी टूल्स और समान वगरा आसानी से रख सकते हैं, इसके साथ आपको सब्रेटर्स भी देखने को मिल जाएंगे, तो वो भी आपके ट्रक में आसानी से लोट हो जाएगा तो इसे खास तो अपना उन लोगों के लिए बनाया गया है जो कि बहुत सारा समान एक साथ लेकर कैरी कर सकते हैं या फिर ओनलाइन डिलीवरी करने वालों के लिए ये बेहद यूसफुल होने वाला है जिसमें कि वो अपने पार्सल्स वगएरा को एकदम इसमें और्गनाईज वे में रख पाएंगे दोस्तो नॉर्मली SUVs वगएरा काफी ज़्यादा हाइट पर रहती हैं जिन पर चढ़ना उतरना थोड़ा सा मुश्किल होता है लेकिन जब बात पैट्स की आती है तो उनके लिए ये चीज़ तो और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाती है तो इसके लिए इस तरीके के सिस्टम को ट्राइ किया जा सकता है जिसे कि आप ये कार की बैक पर इंस्टॉल कर दिया जाता है ये खास तोर पर एक तरीके के स्टम होता है जो कि आपके कार तक पहुँचने के लिए एक छोटी सी सीड़ी की तरह काम करेगा जिसे कि अगर आप अपने पैट्स के साथ सफर कर रहे हैं तो वो अकार के अंदर बड़ी ही आसानी से चड़ सकता है आज की इस वीडियो में इतना ही चनल को सब्सक्राइब करेगा वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना बिलकुल मत भूलेगा